Hello everyone, welcome back to shape up your life. तो आज बहुत दिनों के बाद मैं आपके साथ एक फुल रेसिपी वीडियो शेयर करने वाली हूँ और वो भी आप सबकी रिक्वेस्ट पे। मेरे व्लॉग्स में खाना बनाते हुए आपने कई बार मुझे वाइट बटर यूज़ करते हुए देखा है, तो उसी की रिक्वेस्ट थी कि मैं बताऊँ कि homemade butter मैं कैसे बनाती हूँ और घी कैसे बनाती हूँ। तो चलिए फिर एक क्यों, आज हम देखेंगे four type of butter recipes जिन्हें ईजिली आप घर पर बना सकते हैं। तो फर्स्ट रेसिपी है वाइट बटर। वाइट बटर यानी कि बेसिक नॉर्मल बटर या फिर homemade butter, कुछ भी आप कह सकते हैं, जिन्हें हम सब घर पे बनाते हैं। कुछ लोग मलाई को थोड़ा दही लगा के उसको जमा लेते हैं, उसके बाद उसका बटर बनाते हैं, लेकिन हम मलाई को आठ से दस दिन तक फ्रिज में स्टोर करते हैं और उसके बाद डायरेक्ट इसका बटर बना लेते हैं। लेकिन आज मैंने तीन से चार दिन पुरानी मलाई ली है, उसके दो पार्ट्स कर लिए हैं, क्योंकि एक पार्ट से हम Plain Butter और दूसरे पार्ट से हम Salted Butter बनाएंगे। ग्राइंडर जार में बटर बनाना इजी रहता है, इसलिए मैं उसी का यूज़ करती हूँ। आप चाहें तो स्पैचुला या फिर विस्कर की हेल्प भी ले सकते हैं, लेकिन उसमें थोड़ा टाइम ज़्यादा कंज्यूम हो जाता है। तो सबसे पहले मलाई को हम ग्राइंडर जार में बिना पानी के ग्राइंड करेंगे ताकि थोड़ी सी वो स्मूथ हो जाए, क्योंकि अगर हम पहले ही पानी डाल देंगे तो मलाई पानी को अब्जॉर्ब कर लेती है और मक्खन बनने में उतना ही टाइम ज़्यादा लगता है। उसके बाद थोड़ा थोड़ा पानी डाल के तीन से चार बार इसे ग्राइंड करेंगे और आप देखेंगे कि पानी मक्खन से सेपरेट होता जा रहा है और यही साइन है कि मक्खन बनने वाला है। वेदर समर है तो हम फ्रिज से निकला हुआ ठंडा पानी इसमें ऐड करेंगे। अगर विंटर्स हों तो आपको थोड़ा सा गर्म पानी ऐड करना है, बहुत गर्म नहीं लेकिन ल्यूक वार्म। तो अभी आप देख सकते हैं कि मेरा मिक्सचर जार किस तरह से मूव कर रहा है। इसका मतलब है कि बटर फुली प्रिपेयर हो गया है। तो बस लास्ट में थोड़ी सी मैं इसमें आइस डाल रही हूँ ताकि बटर थोड़ा सा हार्ड हो जाए, जिससे कि पानी और बटर को सेपरेट करना ईजी रहता है। और अब मैं निकाल रही हूँ इसे एक बाउल में। थोड़ा सा पानी हम इसमें और ऐड कर सकते हैं। ऐसा हम एक तरह से बटर को वॉश करने के लिए ही करते हैं। अगर आपकी मलाई काफ़ी पुरानी है तो ये स्टेप आपको ज़रूर फॉलो करना पड़ेगा। अगर मलाई फ्रेश है तो इसे आप स्किप कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से वॉश करने में अगर मक्खन में कुछ खट्टापन हो तो वो निकल जाता है। तो बस इस तरह से हाथ में लेते हुए इसके बॉल बनाते जाना है और पानी निकालते जाना है और मक्खन सेपरेट करते जाएंगे। और ये पानी जो हमारे पास बच गया है इसे कहते हैं बटर मिल्क। इसे आप केक में यूज़ कर सकते हैं या फिर बहुत सारी recipes में भी इसे यूज़ किया जाता है। अगर आप थोड़ा सा दही ऐड करेंगे तो इससे कड़ी बनाई जा सकती है। और ये है हमारा homemade butter, मार्केट के बटर से कहीं कहीं ज़्यादा बेटर। और इस तरह से किसी भी बर्तन में लिड लगा के आप इसे फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं, लेकिन चार पाँच दिन से ज़्यादा आप इसे स्टोर नहीं कर सकते क्योंकि इसमें खट्टापन आना शुरू हो जाता है। लेकिन अगर इसमें थोड़ा सा पानी डाल के इसे हम फ्रिज में स्टोर करें और डेली इसका पानी चेंज करते रहें तो आठ से दस दिन इसे स्टोर किया जा सकता है।
बटर मसाला, दाल मखनी और ना जाने कितनी recipes में हम इसे यूज़ करते हैं और किसी भी परांठे का मक्खन के बिना कोई स्वाद नहीं। आप सबने मेरे व्लॉग्स में मेरी मदर इन लॉ को देसी घी बनाते हुए देखा है तो बहुत ही ईजिली घी भी घर में बनाया जा सकता है। इसी मक्खन को आपने किसी बर्तन में गर्म करने के लिए रख देना है और इसे बीच बीच में चलाते रहना है। मक्खन से देसी घी बनाने के लिए आपको कुछ भी इसमें और ऐड करने की ज़रूरत नहीं है, बस इसी तरह से आप इसको चलाते रहें। तो पहले ये फोम में कन्वर्ट हो जाएगा और उसके बाद धीरे धीरे घी ऊपर आपको तैरता हुआ नज़र आएगा। टाइम कितना लगेगा वो डिपेंड करता है कि मक्खन कितना है। हम जब 10 दिन के बाद घी बनाते हैं तो मीडियम फ्लेम पे हमें एक से डेढ़ घंटा लग जाता है। तो अभी आप देख सकते हैं कि आपको ट्रांसपेरेंट घी नज़र आ रहा है, लेकिन इसका वेस्ट जो है अभी उसका कलर वाइट है तो अभी ये कच्चा है। इसको हम थोड़ा सा और ब्राउन होने तक पकाएंगे, लेकिन जैसे ही ये कलर ब्राउन हो जाए तो फ्लेम ऑफ कर दें तो घी आपका रेडी है। इसे फिल्टर कर लेंगे and that's it. Next recipe है Salted Butter. Salted Butter यानी कि जो बटर हम मार्केट से लेके आते हैं, ये बिल्कुल देखने में और खाने में सेम बनेगा। डिफरेंस इतना है कि इसमें किसी तरह के कोई प्रिजर्वेटिव्स नहीं होंगे जिनकी हमें ज़रूरत भी नहीं है। और इसे बनाने के लिए हमें सेम टू सेम वही स्टेप्स फॉलो करने होंगे जो हमने वाइट बटर बनाते वक्त फॉलो किए थे। लेकिन जैसे ही हम पानी ऐड करने वाले स्टेप पे पहुंचेंगे उस वक्त इसे हल्का कलर देने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे येलो फूड कलर। लेकिन मैं फूड कलर ऐड नहीं कर रही हूँ, मैंने इसे कलर देने के लिए थोड़ी सी टर्मरिक पाउडर इसमें ऐड की है और साथ ही डाला है थोड़ा सा सॉल्ट, क्योंकि हम Salted Butter बना रहे हैं तो सॉल्ट तो इसमें जाएगा ही, लेकिन सॉल्ट कितना जाएगा वो आपके टेस्ट पे डिपेंड करता है। तो देखा आपने सेम ही वे में अमूल जैसा Salted Butter हमारे पास रेडी हो गया है। इसे निकालने के लिए मैंने एक कंटेनर में बटर पेपर लगा दिया है ताकि ये स्टिक ना हो, क्योंकि हमें इसे एक शेप देनी है। तो सेम वे में ही बटर और पानी को अलग करते हुए बटर इसमें डालते जाएं और उसके बाद हाथों या फिर किसी स्पून की हेल्प से इसको फ्लैट कर लें। और इसके बाद इसे हम फ्रीज़र में सेट होने के लिए दो से तीन घंटे रखेंगे। और अगर बात करूं मैं इसके स्टोर की, प्रिजर्वेटिव्स तो इसमें नहीं है, लेकिन हमने इसमें सॉल्ट ऐड किया है और आराम से आप इसको पंद्रह से बीस दिन फ्रिज में स्टोर कर सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको ज़्यादा टाइम तक स्टोर करना चाहते हैं तो आप इसे फ्रीज़र में सिक्स टू सेवन मंथ तक स्टोर करके रख सकते हैं। अभी थ्री आवर्स हो चुके हैं और बटर बिल्कुल सेट हो चुका है। हमने इसका बटर पेपर निकाल दिया है। अब इसको पीसीज में हम कट करेंगे। आप जितना चाहें उतने छोटे पीसीस में इसको काट के रख सकते हैं, जितना आप यूज़ करते हैं उसके हिसाब से बटर पेपर में कवर करके इसको स्टोर करें। एंजॉय करें अपने घर पे बना हुआ Salted Butter.
नेक्स्ट recipe है मेरा फेवरेट Peanut Butter. विंटर्स हो या समर, लेकिन 12 मंथ्स में पीनट्स को अपनी डाइट में इंक्लूड करती हूँ, चाहे पीनट स्नैक्स की फॉर्म में या फिर Peanut Butter की फॉर्म में। लेकिन आज हम बनाएंगे बिना ऑयल के Peanut Butter। तो यहाँ पे मैंने रॉ पीनट्स लिए हैं, उनको मैं रोस्ट कर रही हूँ मीडियम फ्लेम पे। कम से कम 8 से 10 मिनट लगेंगे आपको इसको रोस्ट करने में, क्योंकि अगर हम इसे हाई फ्लेम पे रोस्ट करें तो अंदर से रॉ पीनट का ही टेस्ट आता है। रोस्ट कर लेने के बाद इसे निकाल देंगे किसी क्लॉथ नैपकिन पे ठंडा होने के लिए। इस स्टेज पे अगर आप चाहें इसका छिलका अलग करना तो थोड़ा सा इसे रब करके इसका छिलका अलग कर सकते हैं, क्योंकि Peanut Butter को हमेशा बिना छिलके के ही बनाया जाता है। लेकिन चॉइस अपनी है, मैं ये काम नहीं करूंगी क्योंकि मुझे ये छिलका साथ में ही चाहिए, फाइबर है तो मैं इसे वेस्ट क्यों करूं। और उसके बाद हम करेंगे थोड़ा पेशेंस वाला काम, इसे ग्राइंड करेंगे। तो जब हम पहले इसको ग्राइंड करेंगे तो ये पाउडर फॉर्म में आ जाएगा और धीरे-धीरे इसका पेस्ट बनना शुरू हो जाता है। और आपको इसको रुक रुक के ग्राइंड करना है और बीच-बीच में इसे चेक करते रहें। पीनट्स में बहुत सा ऑयल होता है और जैसे जैसे हम इसे ग्राइंड करते जाएंगे वो अपना ऑयल रिलीज़ करता जाएगा और पेस्ट की फॉर्म में आता जाएगा। 10 से 15 मिनट का प्रोसेस है और 7 से 8 बार इसको आपको ग्राइंड करना पड़ेगा। उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे थोड़ा सा सॉल्ट और साथ ही मैं डाल रही हूँ इसमें एक चम्मच हनी। मार्केट के Peanut Butter में बहुत सा ऑयल होता है और यही रीज़न है कि काफ़ी लंबे टाइम तक हम उसे स्टोर कर सकते हैं। कि घर के बने इस बटर में मैं ऑयल ऐड नहीं कर रही हूँ, लेकिन फिर भी इसकी शेल्फ लाइफ 10 से 15 दिन तक होती है। इस बटर को फ्रिज में स्टोर नहीं करना चाहिए, नहीं तो ये बहुत हार्ड हो जाता है। ये बटर हाई इन प्रोटीन है और आपकी प्रोटीन रिक्वायरमेंट्स को पूरा करता है। वेट गेन या वेट लॉस दोनों में ही काफ़ी हेल्पफुल है। आप इसे सैंडविच, स्मूदीज़, ओटमील वगैरह में यूज़ कर सकते हैं। लास्ट रेसिपी है कैश्यू यानी कि Kaju Butter। जनरली इस बटर का यूज़ हम अपने घरों में नहीं करते हैं, लेकिन ये भी काफ़ी हेल्दी ऑप्शन है और स्नैक्स के साथ इसे यूज़ किया जा सकता है। इसके लिए भी सबसे पहले हमें काजू को रोस्ट करना होगा और इसे रोस्ट करने के लिए मीडियम फ्लेम पे 5 से 6 मिनट का टाइम हमें लगेगा। और जैसे ही ये ब्राउन होने लगे तो इन्हें हम उतार लेंगे और इसे ग्राइंड करेंगे ग्राइंडर जार में। जैसे हमने पीनट्स को ग्राइंड किया था सेम प्रोसेस है। तो सबसे पहले जब हम काजू को ग्राइंड करेंगे तो वो पाउडर फॉर्म में आएगा और उसके बाद धीरे-धीरे वो अपना ऑयल रिलीज़ करेगा और उसका पेस्ट बनना शुरू हो जाएगा। इन नट्स को बटर में कन्वर्ट होने के लिए भी 10 से 15 मिनट का टाइम लगेगा, तो आपको काफ़ी पेशेंस रखनी होगी। किसी भी तरह के नट्स का बटर बनाने के लिए प्रोसेस यही रहेगा। आप चाहें तो आलमंड्स और कैश्यू दोनों को एक साथ मिक्स करके भी बटर बना सकते हैं। अब अपनी चॉइस के अकॉर्डिंगली आप इसमें फ्लेवर ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें हनी ऐड किया है, आप चाहें तो इसमें सॉल्ट और हनी दोनों ऐड कर सकते हैं। सॉल्ट ऐड करने से इनकी लाइफ थोड़ी बढ़ जाती है। वैसे भी इसकी शेल्फ लाइफ 10 से 15 दिन है, तो जितना आप 10 से 15 दिन में यूज़ कर सकते हैं उतना ही बनाएं। इसे फ्रिज में स्टोर करने का ऑप्शन सही नहीं रहेगा। जैसे कि मैंने पहले भी कहा, फ्रिज में रखने से ये बटर हार्ड हो जाते हैं और फिर मेल्ट होने में भी काफ़ी टाइम ले लेते हैं। आप इन recipes को ट्राई कीजिएगा और बताइएगा कि आपको कैसी लगी। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.